Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। किसी भी रिस्पॉन्सिबल देश के हेड ऑफ स्टेट, चाहे प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट, किसी भी फॉर्म का nuclear वेपन का इस्तेमाल के बारे में बात करने से बचते हैं। लेकिन इसी बीच France के प्रेसिडेंट Emmanuel Macron ने एक स्टेटमेंट दिया जहां पे उनका कहना था कि European Union देशों का एक कलेक्टिव आर्मी होना चाहिए और इन केस ऑफ अटैक वो अपने आप को बचाने के लिए nuclear वेपन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये स्टेटमेंट अपने आप में काफी एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, खास करके जब बहुत हद तक मिडिल ईस्ट क्राइसिस हो रखा है और इसके बाद यूक्रेन और रशिया ऑलरेडी वॉर में है, लेकिन उसके बावजूद Emmanuel Macron ने ये स्टेटमेंट दिया। तो ये हम समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं Emmanuel Macron का ये स्टेटमेंट के पीछे और भी कुछ मतलब होंगे। आज हम इस वीडियो में उन्हीं सब पॉइंट्स के ऊपर फोकस करने वाले हैं और हम समझेंगे कि आखिर में Emmanuel Macron ने ऐसा क्यों कहा। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। अगर हम थोड़ा सा बात करें European Union के बारे में तो टोटल इसमें 27 कंट्रीज हैं और वही NATO में टोटल 32 कंट्रीज हैं। NATO एक पॉलिटिकल और मिलिट्री अलायंस है और NATO के आर्टिकल के हिसाब से अगर किसी भी NATO मेंबर देश के ऊपर अटैक किया जाएगा तो उस अटैक को एक कलेक्टिव अटैक माना जाएगा। बहुत सालों से France NATO को लेके काफी अनकंफर्टेबल है। उसके पीछे का वजह है कि France को लगता है कि NATO एक डोमिनेटेड ग्रुप है यूएस के द्वारा और ये बहुत हद तक सही भी है। NATO को जो सबसे ज्यादा फंड करता है वो यूएस ही करता है और बहुत बार ऐसे देखे गए हैं जहां पे यूएसए और France के जो विचार थे वो कंप्लीटली एक दूसरे से अलग थे। अगर हम सिर्फ बीते पांच सालों की बात करें तो यूएस और France के बीच में रिलेशंस खराब हुए हैं। जैसे ही France और यूएस के बीच में रिलेशन खराब हुए वैसे ही France बहुत हद तक क्लोज गया है चाइना के। तो अगर किसी भी तरीके से Emmanuel Macron को अगर हम समझें तो अगर ये 27 देश मिलकर अपना एक कलेक्टिव आर्मी बनाते हैं और एक NATO टाइप का एक फोर्स बनाते हैं या एक ग्रुप बनाते हैं तो ये ऑलमोस्ट वही ऑब्जेक्टिव सर्व करेगा जो NATO करता है और यहाँ पे एटलीस्ट यूएसए और यूके का डोमिनेंस नहीं रहेगा। और पॉसिबली अपने डिफेंस के लिए यानी कि European Union देशों के डिफेंस के लिए कुछ उस टाइप के डिफेंस के बारे में बात करते हैं जिस तरीके का डिफेंस सिस्टम इसराइल बना के रखा है, यानी कि एयर डिफेंस सिस्टम और long-range missiles. और उसके बाद जो हथियार का बिजनेस चलता है ये बहुत हद तक फियर के ऊपर भी चलता है। नो डाउट रशिया और यूक्रेन वॉर में है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि रशिया एक बहुत ही बुरा देश है और यूक्रेन एक बहुत ही अच्छा देश है। जो एक सबसे बड़ा वजह है यूक्रेन और रशिया के बीच में वो ये है कि यूक्रेन NATO को ज्वाइन करना चाहता था और बहुत हद तक यूके यूएस इनको सपोर्ट भी कर रहे थे। इसी बात पे लेके काफी स्ट्रॉन्ग ऑब्जेक्शन था रशिया का और हम कह सकते हैं कि ये one of the most important reason बना रशिया का यूक्रेन के ऊपर अटैक करना। अब क्योंकि एक बहुत ही लाइव एग्जाम्पल है जहां पे रशिया एक स्ट्रॉन्गर देश है, वो अटैक करता है, तो जितने जो डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होते हैं उनको ऐसे ही मौके का तलाश होता है जहां पे वो अपने हथियार को बढ़ चढ़कर बेच सके। और साथ में वैसे देश जो एक ग्रुप क्रिएट करना चाहते हैं उनके पास भी एक बहुत ही बेहतरीन मौका होता है जहाँ पे वो एक लाइव एग्जाम्पल को कोट करके ये कहें कि अगर हम एक स्ट्रॉन्ग ग्रुप क्रिएट नहीं करेंगे तो पॉसिबिलिटी काफी हाई है कि कल को वो देश हमारे ऊपर भी अटैक करेगा। बीते कुछ सालों में जिस तरीके से यूएस ने अपने हिसाब से और NATO फोर्सेस का मदद लेके मिडिल ईस्ट क्राइसिस को या लीबिया में अटैक करना हो, चाहे इराक में अटैक करना हो, इन सब पे अटैक किए हैं और बहुत हद तक उस पूरे एरिया का जो एक नेचुरल गवर्नेंस का सिस्टम था उसको खत्म कर दिया। लेकिन वहीं पे यूरोपियन कंट्रीज इन सब मुद्दों के ऊपर बात नहीं करते हैं और खास करके ये उन्हीं सब देशों को टारगेट करते हैं जिनके साथ इनके रिलेशन अच्छे नहीं हो। कोई ये किस तरीके से जस्टिफाई करेगा कि यूएस का यूक्रेन को फंड करना या इसराइल को फंड करना जायज है और अगर रशिया किसी भी तरीके से ईरान को फंड करता है तो वो गलत है। इसी में आगे बढ़ते हुए Emmanuel Macron कहते हैं कि अगर किसी भी तरीके से France का वाइटल इंटरेस्ट को अगर खतरा पहुंचता है और साथ में अगर European Union देशों के ऊपर अगर किसी भी तरीके से अगर खतरा पहुंचता है तो France अपने nuclear वेपन का इस्तेमाल करेगा। अब ये बहुत ही एक बड़ा टर्म है कि वाइटल इंटरेस्ट। अब इंटरेस्ट तो कुछ भी हो सकता है, तो यहाँ पे कोई ऐसा क्लैरिटी नहीं है, लेकिन एक चीज तो है कि रशिया यूक्रेन का वॉर हो गया और एक डर को बनाने का प्रयास किया जा रहा है जहां पे पॉसिबिलिटी जनरेट किया जा रहा है कि NATO से ज्यादा अच्छा अगर एक European Union का अपना एक ग्रुप रहे तो शायद वो ज्यादा इफेक्टिव रहे एज कंपेयर टू NATO. और ये कोई पहली बार नहीं है कि Emmanuel Macron ने इस तरीके का स्टेटमेंट को दिया है, इसके पहले भी ये बहुत बार इस तरीके का स्टेटमेंट को दिए हैं। और अगर आप बहुत ही ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि एटलीस्ट ये दो देशों को कंप्लीट तरीके से साइडलाइन करना चाहते हैं। एक तो हो गया यूके और दूसरा हो गया USA। इसके पहले भी 2021 में घटना घटा था जहां पे ऑस्ट्रेलिया France से सबमरीन डील को कैंसिल कर दिया था और इस डील को कैंसिल कर, करवाने के पीछे बहुत बड़ा जो रोल था वो यूएस का ही था। अब ये बात सिर्फ सबमरीन डील की नहीं थी, बल्कि France का इकोनॉमी कह ले या France के आर्मी का जो प्रेजेंस था वो ऑस्ट्रेलिया में होता, क्योंकि अगर आप किसी भी देश से वेपन खरीदते हैं और खास करके अगर आप सबमरीन खरीदते हैं तो उसी देश के इंजीनियर्स और मिलिट्री वहां पे जाके या डिफेंस फोर्सेस वहां पे जाके रहते हैं। तो इस इंसिडेंट के बाद France और यूएस के बीच में रिलेशंस और भी खराब हो गए थे, लेकिन उसके जस्ट बाद रशिया और यूक्रेन वॉर में आ जाते हैं, तो जो पूरा मुद्दा था वो पूरा मुद्दा एक अपने रियल पाथ से डिविएट कर जाता है। और इसी दौरान France ने ऑस्ट्रेलिया के बारे में बहुत हार्श स्टेटमेंट का भी इस्तेमाल किया था। अब क्योंकि ईयू में टोटल 27 कंट्रीज हो जाते हैं तो इसलिए बहुत सारे देशों का जो विचार है वो France से नहीं मिलेगा, उनका विचार बहुत हद तक यूके से मिलेगा या यूएस से मिलेगा और पॉसिबिलिटी काफी हाई हो जाता है कि यूएस या यूके कुछ देशों को अपने साथ रखे ताकि Emmanuel Macron का जो ऑब्जेक्टिव है वो कभी फुलफिल ना हो पाए। लेकिन इसमें से भी कहीं कोई दो राय नहीं है कि जब से यूक्रेन और रशिया वॉर में गए हैं तब से बहुत सारे जो यूरोपियन कंट्रीज है वो अपने डिफेंस में खास करके काफी इन्वेस्टमेंट किए हैं और हम कह सकते हैं कि बहुत हद तक डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के लिए ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी सब बन के आया है। वहीं पे अगर हम बात करें European Union के एक high ranking diplomat Josep Borrell की, वहीं पे ये मानते तो हैं कि European Union को एक कलेक्टिव तरीके से काम करना चाहिए, लेकिन वो इस चीज को सपोर्ट नहीं करते हैं कि पूरे European Union देश मिला के एक कॉमन आर्मी को बनाए। सो इन अ वे हम समझ सकते हैं कि चाहे यूएस हो, चाहे France हो या यूएस हो, हर कोई अपने आप को एक कमांडिंग पोजीशन में रखना चाहता है। अगर सिंपली हम इस वीडियो को कंक्लूड करना चाहें तो किस तरीके से यूरोपियन देश अपने डोमिनेंस को एस्टैब्लिश करने के लिए मोर और लेस पूरे दुनिया को उसमें झोंक देते हैं और इनके लिए कितना आसान हो जाता है न्यूक्लियर वेपन वर्ड को यूज करना, चाहे डिफेंस में या अटैक में। तो इन अ वे हम समझ सकते हैं इन सब चीजों को देखने के बाद, सुनने के बाद कि इनके लिए जो प्राइम ऑब्जेक्टिव है वो कहीं ना कहीं उनका जो डोमिनेंस है वही है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.